आज हम सीखने वाले हैं वीडियो का क्वालिटी कैसे बढ़ा सकते हैं वीडियो को इन्हेंस कैसे कर सकते हैं तो चलिए अब इसका इडितिंग सीख लेते हैं लेकिन उससे पहले अगर ये वीडियो आपको आच्छा लगे लाइक किजिएगा सब्सक्राइब किजिएगा बेल आइकन को प्रेस कर दिजिएगा तो चलिए अब आपको लेकर करके चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर तो वीडियो का क्वालिटी बढ़ाने के लिए आपके फोन में मीटू एप होना चाहिए अगर नहीं है तो आप नीचे जाएगा लिंक मिलेगा टेलिग्राम इंस्टाग्राम वाट्सअप ग्रूप आप जिसपे आना चाहते हैं आ जाएगा एक मेसेज किजिएगा कि भाई हमको मीटू एप चाहिए लिंक दे देंगे डाउनलोड कर लिजेगा अगर इस एप को आप प्ले स्टोर से डाउनलोड करेंगे न तो उसमें आपको सब्सक्रिप्शन लेना परेगा आपको पैसा पे करना परेगा अगर आप चाहते हैं बिल्कुल फिरी में हो तो आप मुझे मेसेज किजिएगा एप दे देंगे आप डाउनलोड कर लिजेगा अगर इसमें कोई भी प्रोब्लम होता है तो आप वाट्चाप पे टेलिग्राम इंस्टाग्राम पे मेसेज किजिएगा प्रोब्लम सॉल्व हो जाएगा तो चलिए अब आपको लेकर के चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर और आप सब के सामने इडितिंग करके दिखाते हैं हम अपने मीटो एप को ओपन कर लेते हैं कुछ इस परकर से ओपन हो करके आ जाएगा यहाँ पर आपको बहुत सरा अपसन देखनों को मिल जाएगा लेकिन आपको किलिक करना है वीडियो इडितिंग पे तो चलिए हम यह से वीडियो इडितिंग पे किलिक कर देंगे तो आपका वीडियो ओपन हो करके आ जाएगा यहां पर आपको बहुत सरा option देखनों को मिल जाएगा तो हमको वीडियो का quality बढ़ाना है तो आप जिस वीडियो का quality बढ़ाना चाहते हैं उस वीडियो को select किजिएगा start वाला icon पे click कर देजिएगा कुछ इस परकार से add हो जाएगा अगर यहां से कुछ edit करना चाहते हैं वो भी आप कर सकते हैं लेकिन हमको बताना है कि आप अपने वीडियो का quality कैसे बढ़ा सकते हैं तो बढ़ाने के लिए आप अपने वीडियो पे click किजिएगा बहुत सरा option animation यहां पर आपको देखनों को मिल जाएगा delete copy crop mask आगे देखनों को मिल जाएगा image quality HD यहां पर देख लिजिए इस पर आप click किजिएगा जैसे ही click करेंगे यहां पर processing होना start हो चुका है यहां पर आप wait कर लेजिएगा जब तक यह processing complete नहीं हो जाता अगर यहां पर एक option भी आता है okay करने का तो आप यहां से okay पर click कर दिजिएगा और आप अपने mobile data को on रखिएगा किमकि जो भी काम होता है आपके mobile data पर होता है तो आप अपने mobile data को on किजिएगा तो हम यहां पर थोड़ा सा wait कर लेते हैं जब तक यह processing complete नहीं हो जाता और हां यहां पर आप मेरा video जो देख रहे हैं इसका जो quality है थोड़ा सा आप बढ़ा करके देखिएगा ताकि आपको पाता चले कि मेरा जो before वाला video था उसका quality कैसा है और जो हम edit करके after में दिखाएंगे उसका quality कैसा है तो आप यहां से quality बढ़ा करके देख लिजिए ठीक है यह रहा मेरा पहले वाला video देख सकत होंगे और जैसे यह processing complete हो जाएगा तो आप after वाला video देख लिजिए कि यहां पर मेरा जो दाता है खतम हो चुका है 50% ठीक है तो मेरा जो quality था यहां पर complete होने वाला है हम wait करते हैं वीडियो को थोड़ा सा भी skip नहीं करेंगे देख लिजिए कुछ इस परकार से अब मेरा processing complete हो चुका है देख लिजिए यहां पर processing complete हो चुका है लिजिए अब देख लिजिएगा after में कैसा आपको देखनों को मिल जाएगा बिल्कुल आच्छा तरीका से हो चुका है कुछ इस परकार से आपको quality देखनों को मिल जाएगा इतना हो जाने के बाद यहां से आप down पे click किजिएगा अगर कुछ भी edit करना चाहते हैं इसमें वो आप कर सकते हैं हमको नहीं करना है बस quality बदाना था वदा दिये उसके बाद down पे click कर देंगे अब हम सीख लेते हैं कि इस video को save कैसे करेंगे तो save करने के लिए यहां से आप 3.line पे click किजिएगा कुछ इस परकार से यहां से आप video पे ही रहिएगा इसका जो quality है आप यहां से increase भी कर सकते हैं तेन ATP या फिर 2 के यहां पर आप कर लिजिएगा उसके बाद इसका जो frame rate है इसको भी आप increase किजिएगा अगर आपके mobile में support नहीं करता है तो आपका जो quality है तेन ATP पे कर लिजिएगा ठीक हम चले 2 के पे कर लेते हैं उसके बाद save to album पे click कर देते हैं तो मेरा जो video था यह gallery में save हो जाएगा यहां पर आप देख लिजिए processing start हो चुका है चलिए इसको हम complete होने देते हैं उसके बाद आपको gallery में चलके play करके आपको दिखा देते हैं तो हम यहां पर complete होने देते हैं यहां पर काफी fast हो रहा है जैसे कि आप देख साकते होंगे complete होने वाला है कुछ इस पर करशें जैसे कि आप देख साकते होंगे like किजएगा subscribe किजएगा है न तो यहां पर मेरा जो video था यहां पर save हो चुका है यहां पर एक add आ चुका है तो चलिए हम यहसे cut वाला icon पे click करके cut कर देंगे यहाँ पर feedback मांग रहा है तो हम यहसे cut वाला icon पे click करेंगे मेरा जो video था यहाँ पर save हो चुका है चलिए आपको अब play करके दिखा देते हैं कि quality कैसा आया है तो चलिए हम यहसे photos app को open कर लेते हैं कहां गया है यह रहा हम इसको open करेंगे सबसे पहले आपको दिखाएंगे before वाला video तो यह रहा मेरा before वाला चलिए सबसे हम दिखा देते हैं सबसे पहले before वाला ठीक है पहले मेरा ऐसा था देख लिजए कुछ इस परकर से इसका quality है वीडियो था तो इसका जो साइज है चार एमबी में है ठीक है उसके बाद यहां से बाइक वाला आइकन पर किलिक करेंगे चलिए आपको दिखा देते हैं आफ्तर वाला जो हम इडित की हैं इसका क्वालीटी देख लीजिए कुछ इस परकार से इंक्रीज हुआ है उसके 26 MB तो मेरा यहां पर क्वालीटी इंक्रीज हो चुका है और यहां पर आप उतना भी उमीद नहीं रखिएगा कि आपका जो वीडियो था वह बिल्कुल 4K में हो जाएगा मतला अच्छा क्वालीटी में आ जाएगा उतना यह वर्क नहीं करता है हाँ थोड़ा बहुत इंक् स्क्रिप्सन लेना का कोई अप्सन आता है या कुछ भी आता है इसू आता है तो आप मुझे वाट्साप पे इंस्टाग्राम पे या भी टेलीग्राम पे कहीं भी मेसेज किजिएगा कि भाई हमको यह प्रोब्लम है वह सल्व हो जाएगा तो आज के लिए बस इतना ही